आपके कारोबार के लिए फंड और लोन जुटाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
गेहूं export पर रोक लगाने के बाद भी इसके रेट में खास कमी दिखाई नहीं दे रही है। अब भी देश की तमाम मंडियों में गेहूं का दाम MSP से ज्यादा ही चल रहा है। देश के सबसे बड़े गेहूं उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश की मंडियों में भी यही हाल है। सोमवार को कई मंडियों में इसका औसत भाव इक्कीस सौ रुपए से प्रति क्विंटल ऊपर था, जबकि सरकार ने घरेलू MSP को काबू करने के लिए export पर रोक लगाई थी। अब जब केंद्र सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि उत्पादन में सिर्फ छत्तीस लाख मैट्रिक टन की ही कमी आएगी, फिर भी बाजार में गेहूं का भाव सरकारी मंडियों से ज्यादा ही मिल रहा है। आखिर इसकी वजह क्या है? तो आपको बता दें कि सरकारी खरीद लक्ष्य से भी आधी नहीं हुई है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल का इसके लेकर दर्द छलक पड़ा। एक सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि प्रदेश भर में मंडियां खुली हुई हैं, लेकिन देखने में आ रहा है कि गेहूं मंडी में नहीं आ रहा। सरकार ने मंडियों को दोबारा खोलने की घोषणा कर रखी है, तब तक मंडियों में सिस्टम ऐसे ही बना रहेगा। किसान अब भी गेहूं बेचने आ सकते हैं। मतलब साफ है कि किसानों को MSP से ज्यादा दाम अब भी मिल रहा है, इसलिए मुख्यमंत्री की इस तरह की बात कहने पर मजबूर हैं। अब बात करते हैं यूपी की, जो अकेले देश का करीब पैंतीस फीसदी गेहूं पैदा करता है। यूपी की कई मंडियों में गेहूं का न्यूनतम दाम भी MSP से ज्यादा ही है। केंद्र सरकार ने दो हज़ार बाईस तेईस के लिए गेहूं की MSP दो हज़ार पंद्रह रुपए प्रति क्विंटल तय की हुई है, जबकि फतेहपुर, सीकरी, फिरोजाबाद, मथुरा, मेरठ, कोसीकला, गाजियाबाद, हाथरस, मुजफ्फरनगर और आगरा की अनाज मंडियों में गेहूं का न्यूनतम दाम भी तेईस मई को MSP से अधिक रहा। कृषि विशेषज्ञ का कहना है कि दुनिया के कई देशों में गेहूं का उत्पादन कम होने का अनुमान है। इसके बड़े उत्पादक देश रूस और यूक्रेन युद्ध में उलझे हुए हैं, इसलिए किसानों को लगता है कि अभी बेचने की बजाय स्टोर करना ज्यादा लाभदायक हो सकता है। अभी अभी तो गेहूं का सीजन खत्म ही हुआ है, अभी दाम में तेजी है तो आगे और फायदा होगा, यह सोचकर किसान गेहूं रोककर रखे हुए हैं। प्रमुख फसलों के तीसरे अग्रिम अनुमान के अनुसार साल दो हज़ार इक्कीस बाईस के दौरान गेहूं का कुल उत्पादन एक सौ छह दशमलव चार एक मिलियन टन होगा, जबकि सरकार ने एक सौ दस मिलियन टन उत्पादन का लक्ष्य रखा हुआ था। इस तरह उत्पादन में छत्तीस लाख मैट्रिक टन की ही कमी आई है। फिर भी इस साल export ज्यादा होने की वजह से मार्केट में गेहूं की तूती बोल रही है।
बढ़ती महंगाई और कम उत्पादन को देखते हुए ही तेरह मई को केंद्र सरकार ने इसके export पर रोक लगा दी थी। जानकारों के अनुसार सप्लाई कम रहने की वजह से गेहूं की कीमतों में तेजी बनी रहने के साथ ही खुले बाजार में गेहूं की मांग बनी रहेगी। लंबी अवधि यानी नई सप्लाई के पहले तक भाव गेहूं का तीन हजार रुपये प्रति क्विंटल के स्तर को पार भी कर सकता है। कारोबारियों की ओर से अपना स्टॉक निकालने की वजह से कीमतों में करेक्शन की आशंका भी है। हालांकि गेहूं की कीमतों में ज्यादा कमजोरी के आसार कम ही है। वहीं अगर रूस यूक्रेन के युद्ध पर कुछ विराम लगता है और वहां से गेहूं का निर्यात फिर से चालू होता है तो इसकी कीमतों में तत्काल गिरावट भी जरूर आएगी। लेकिन अभी फिलहाल रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध की स्थिति थमती नजर आए ऐसी कोई संभावना नजर नहीं आ रही है और तब तक गेहूं में तेजी बनी रह सकती है। Bureau report, Market Times T V.
Tax से जुड़ी परेशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरण तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।